भाई यहाँ हमारे पास दो ट्रायंगल्स हैं, ए बी सी और एक्स वाई जी, एक छोटा है और एक बड़ा। अब हमें ये मालूम करना है कि ये सिमिलर ट्रायंगल्स हैं या नहीं, और ये हम कम से कम मालूमात की मदद से पता लगाने की कोशिश करेंगे। अब अगर आप गौर करें तो इन दोनों के सारे मुतालिका यानी कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स एक जैसे हैं, यानी कॉन्ग्रुएंट हैं। और भाई ये एक बहुत बड़ी निशानी है इस बात की कि हमारे पास सिमिलर ट्रायंगल्स हैं। लेकिन फ़र्ज़ करें कि हमें तीन के बजाय सिर्फ दो कॉन्ग्रुएंट एंगल्स मालूम हो, तब भी क्या ये दोनों सिमिलर ट्रायंगल्स होंगे? बिल्कुल होंगे। भाई किसी भी ट्रायंगल के सारे एंगल्स को जमा करने पे हमेशा 180 डिग्री मिलता है, इसलिए तीसरा एंगल इन दोनों एंगल्स को जमा करके 180 से माइनस करके फ़ौरन ही मिल जाएगा। ये वही एंगल होगा जो यहाँ होगा। इस तरह ये दोनों कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स भी एक ही बराबर आ जाएंगे। कहने का मकसद ये है कि अगर दो कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स यानी मुतालिका एंगल्स एक जैसे हैं, कॉन्ग्रुएंट हैं, तो इसका मतलब है कि तीसरा भी लाजमी कॉन्ग्रुएंट होगा, और बस इसलिए वो दोनों ट्रायंगल्स सिमिलैरिटी की पहली शर्त पे पूरा उतर रहे होंगे। सिमिलैरिटी मालूम करने के लिए फिर दो कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स का मालूम होना काफ़ी है। इस निशानी को हम ए ए से दिखाते हैं। अच्छा, सिमिलर ट्रायंगल्स की दूसरी शर्त यह है कि इनकी मुतालिका साइड्स के रेशोज एक बराबर होते हैं। जैसे यहाँ इस साइड और इस साइड का रेशो यानी ए बी बटा एक्स वाई बराबर होगा इस साइड और इस साइड के रेशो के, जो कि है बी सी बटा वाई जी, और ये बराबर होगा इस साइड और इस साइड के रेशो के, तो यहाँ फिर ए सी बटा एक्स जी आ जाएगा। अगर ऐसी सूरत हाल बन रही है तो इसका मतलब है कि हमें यकीनन सिमिलर ट्रायंगल्स दिए हुए हैं, और भाई इस निशानी को हम एस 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 से दिखाते हैं। अच्छा, यहाँ एक बात ध्यान में रखने वाली ये है कि कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स में एस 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 का मतलब होता है कि जितनी भी कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स दिए हुए हैं उनकी सारी मुतालिका साइड्स एक बराबर हैं, जबकि सिमिलर ट्रायंगल्स में एस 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 का मतलब है कि जितने भी सिमिलर ट्रायंगल्स दिए हुए हैं उनकी मुतालिका साइड्स के रेशोज एक बराबर हैं। तो ये फ़र्क है, और इसको जहन में बिठाने के लिए हम एक मिसाल भी देख लेते हैं। फ़र्ज़ करते हैं कि इस साइड की लंबाई 30 है, इसकी 30 ज़रब 3 का स्क्वायर रूट है और इसकी लंबाई है 60, और यहाँ लंबाई फ़र्ज़ करें 6 के बराबर है, ये 3 के बराबर है और ये बराबर है 3 ज़रब 3 के स्क्वायर रूट के।
अब इन रेशोज़ की जगह ये इकदार डालकर देखते हैं। ए बी की जगह तीस ज़रब तीन का स्क्वायर रूट आ जाएगा, एक्स वाई की जगह तीन ज़रब तीन का स्क्वायर रूट आ जाएगा और इसको हल करेंगे तो हमें दस मिल जाएगा। अच्छा, यहाँ तीस बटा तीन बराबर आ जाएगा फिर से दस के, और यहाँ आ जाएगा साठ बटा छः और ये भी हल होकर दस के बराबर ही हो जाएगा। यानी ये ट्रायंगल हमें इस ट्रायंगल को दस के तनासब से बढ़ाकर यानी स्केल अप करके मिलता है। चलिए ऐसा करते हैं कि यहाँ दो और ट्रायंगल्स बना लेते हैं। ये है फिर से ट्रायंगल ए बी सी और ये है एक्स वाई जी। अब फर्ज करते हैं कि एक्स वाई की लंबाई हमें ए बी की लंबाई को एक मुस्तकिल तनासब से ज़रब देकर मिलती है। इस के की कदर मालूम करने के लिए हम इक्वेशन के दोनों हिस्सों को ए बी से तकसीम कर सकते हैं। यूं के बराबर आ जाएगा एक्स वाई बटा ए बी के। अच्छा, फ़र्ज़ करते हैं कि इन दोनों मुताल्लिका साइड्स का रेशो भी के के बराबर है, यानी वाई जी बटा बी सी भी के के बराबर होगा और साथ ही साथ ये दो मुताल्लिका एंगल्स बिल्कुल एक दूसरे के बराबर यानी कॉन्ग्रुएंट हैं। ये सारी मालूमात हमारे पास है। अब ज़रा बताएं कि ये दोनों ट्रायंगल्स सिमिलर हैं या नहीं। भाई अगर इस साइड को हम के से स्केल अप कर रहे हैं और इसको भी हम के से स्केल अप कर रहे हैं और इन दोनों के बीच का एंगल एक बराबर है, तो इन दोनों कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशो भी के के बराबर होगा। इस तरह की मालूमात अगर हमें दी हुई हो तो इस निशानी को हम एस ए एस कहते हैं और जो ट्रायंगल्स इस पे पूरा उतर रहे होते हैं वो दोनों सिमिलर होंगे। मिसाल के तौर पे अगर इसकी लंबाई तीन होती और इसकी दो होती और इनके बीच का एंगल होता एक्स, और फिर इस ट्रायंगल की ये कॉरेस्पॉन्डिंग साइड बराबर होती नौ के और इसकी लंबाई बराबर होती छः के और ये एंगल भी एक्स के बराबर होता, तो हम देख सकते हैं कि ये दोनों कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स एक ही तनासब यानी तीन के तनासब से स्केल अप हो रही हैं और इन दोनों कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स के एंगल भी एक बराबर हैं। और चूंकि यहाँ ये दोनों ट्रायंगल्स एस ए एस की शर्त पे पूरा उतर रहे हैं, इसलिए हम कहेंगे कि ये दोनों सिमिलर ट्रायंगल्स हैं। तो भाई ये थी चंद प्रॉपर्टीज़ सिमिलर ट्रायंगल्स को पहचानने के लिए, और आप आगे की वीडियोस में देखेंगे कि हम इन प्रॉपर्टीज़ को किस तरह इस्तेमाल करते हैं।